देखिए यहां पर एक important बात यह है कि responsibility किस पर है जैसे कि मैंने पिछले एपिसोड में भी बताया था कि घर की responsibility मर्दों पर ही होनी चाहिए क्योंकि pregnant तो वो नहीं होते हैं, mensis तो नहीं नहीं आते they are physically, they are mentally more capable वो जादा capable है जैसे हमें study से पता चलता है planning skills उनके पास जादा होते हैं और spatial abilities, यह कई abilities है जो उनके पास जादा होते हैं, emotions का वो जादा control कर पाते हैं they are most suitable, उन्हें वो responsibility 100% shoulder करने दे दी जाने चाहिए 100% responsibility कमा कर लाने की responsibility उस पर बलकि wife को उसकी घर की जो area है वो उसका prime focus हो उसके अलावा अगर कोई और करना चाहती है with the permission of a husband, अगर वो करती है तो within those permissible limits, जहां जहां ज़रूरत है जहां teachers की ज़रूरत है, जहां पर और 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 लेडिस, डॉक्टर्स के पास जाने की ज़रूरत है तो वो areas को वो cover करें